शरी तिलिकराज के पिता लाएक राम भारती सेनदौरा पाकिस्तान के खिलाफ की गई जवाबी कारवाई से संदूष्ट हैं मंडी पहुंचे शरी तिलिकराज के पिता में मीडिया के साथ बातचीत के दुरान ये बात कही उन्हें मन्डी जिला परसाशन ने अntaraस्ती शिवरातली महुष्चव की चौथी सांस्कृतिक संदिय के लिए आमानतरित किया था आपको बता जाएं कि दो संदियाँ की कटॉती के बाद चौथी सांस्कृतिक संदिय का आयोजिन किया गया था ये संद्या भारतिय सेना के शोरे पर आधारी थी संद्या में पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए तिलक राज के पिता सहीत अन्हे परिजनों को विश्य शुरूप से आमांतरित किया गया था परशाशन की तरफ से सैनिक कल्यानर विभाग ने शहीद तिलक राज के पिता लाइक राम को सान्मानित भी किया वहीं नामधारी संगत मंडी ने शहीद के परिवार को एक लाग का चेक भेंट किया साजकतिक संद्या से वापिस जाते वक्त शहीर के पिता ने मेडिया के साथ बाचीत के दुराद कहा कि उनका बेटा देश के लिए कुर्बान हो चुका है लेकिन भारती सेना जो जबाबी कारवाई कर रही है वेवसे संतुष्ट है मैं तो धन्यवादी हूँ मंडी के लोगों का और जो हमारी ये संगत है नामधारी संगत बहुत खुशी हुई कि हमारे कांगडा के बेटे को इन्होंने आज बहुत बड़ा एक सम्मान दिया है बलिदान तो हमारे तिलक जी ने दिया था लेकिन मंडी वालों ने उसका सम्मा कांगडा के बेटे को जो सम्मान दिया है इसका ज्वाली और जिला कांगडा अरीनी रहेगा और मंडी के लोगों को तो मैं शब्द नहीं है इनका धन्यवाद करें वहीं उनके साथ सुरेश ने मंडी में शहीद के परिवार को मिलने वाले मान सम्मान के लिए सभी का आभार भी जताया उन्हेंने कांगडा के शहीद को मंडी ने जाना है और मान सम्मान दिया है इसे वे कभी भुला नहीं सकते हैं